नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सभी का Competition Community के मुख्य परीक्षा संग्राम सीरीज में स्वागत करता हूं। गाइस, इस सीरीज का मकसद है कि आप Mains में मैक्सिमम कैसे मार्क्स को गेन कर सकते हैं, आप अपनी राइटिंग स्किल को कैसे जो है इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे अपने लेखन शैली को डेवलप कर सकते हैं ना। लेखन शैली को डेवलप करने के ही सीरीज में हम आगे जा रहे हैं। हमारा ये तीसरा लेक्चर है। उम्मीद करते हैं कि इससे पहले आप दो वीडियोस का देख चुके होंगे और एक वीडियो इंट्रोडक्शन की क्लास में हम लाए थे, यानी कि टोटल ये तीन वीडियो हो चुका है। हमारा चौथा वीडियो अगर देखें तो, है ना, इंट्रोडक्शन को छोड़ दिया जाए तो ये आपके क्लास का है तो तीसरा वीडियो है, पार्ट थर्ड। तो दो वीडियो में हम बात कर चुके थे, अलग अलग चैप्टर्स पे हम लोग कवर किए थे। हमने बात किया था कि सर अगर मान लो किसी चैप्टर्स में से दो दो मार्क्स से किसी क्वेश्चन को पूछा जा रहा है, कहीं चार मार्क्स थे, कभी आठ मार्क्स थे, कभी डी आई, तो उसको कैसे हम लोग हैंडल करेंगे। आखिर दो मार्क्स के क्वेश्चन में किस तरह से आंसर लिखा जाए इफेक्टिव वे में, जिससे हमारा नंबर बिल्कुल भी ना कटे। खास करके Maths में हम बच्चों को आमतौर पर दिमाग में चलता है कि सर ये नंबर बड़ा जल्दी काट लेता है ना, लैंग्वेज का बहुत बड़ा इशू चलता है, ऐसा बच्चों के दिमाग में चलता है। आइए देखते हैं, क्योंकि प्री में क्वेश्चन को देख के सॉल्व कर देना और Mains में ये दोनों अलग चीज है। Mains में आपकी अप्रोच, कॉन्सेप्ट सब कुछ आपको लिख करके दिखाना पड़ेगा कि आपने किस तरह से सवाल को सॉल्व किया। तो आइए आपके स्क्रीन पे एक सवाल लेके आते हैं। उम्मीद करेंगे आप सभी कोई प्रॉफिट एंड लॉस पढ़े होंगे। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइस प्रॉफिट लॉस का है, जो कब पूछा गया था 2014 में। दो मार्क्स में सवाल CGPSC के Mains में पूछ चुका है। तो शुरुआत कैसे करूं सर, दो मार्क्स में है अमर। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। पहला कम हिंदी वाले को लिख दूंगा, इंग्लिश वाले बच्चे को बोल देंगे, सुन लीजिएगा हल, है ना। सबसे पहले यहाँ पे कुछ डेटा दिया, बोला सर यदि विक्रय मूल्य पांच सौ एक सौ पचास रुपया है और यहाँ पे लाभ कितना हो रहा है, बोलो पच्चीस परसेंट। मतलब सिंपल सी बात है, डेढ़ सौ में बेचने पर पच्चीस परसेंट का लाभ कमा रहे हैं, तो बोलिए सर क्रय मूल्य क्या होगा, है ना, यानी कि कॉस्ट प्राइस क्या होगा। तो दो डेटा दिया हुआ, समझिएगा, जब दो डेटा दिया है तो पहले उसको लिख दो गिवन डेट, गिवन डेट दिया है, दिया है विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य बराबर कितना दिया है, डेढ़ सौ रुपया दिया हुआ, वन फिफ्टी रुपीज, तथा लाभ बराबर लाभ प्रतिशत कितना दिया है जी सर, पच्चीस परसेंट दिया हुआ। ये दो डेटा आपका दिया हुआ था, राइट। जो जो दिया हुआ उसके बाद अब जो उसको निकालना होगा उसको मान सकते हैं, नहीं गिवन डेट के बाद अब माने तो बेटर है। चलिए माना, यहां पे लिख दे given that selling price equal to 150 and profit percent equal to 25%, let cost price equal to, है ना, माना, क्योंकि वही निकालना है बेटा, कॉस्ट प्राइस ही निकालना है, इस वजह से हम लोग मान लिया ना, माना इक्वल टू क्या होगा, एक्स, ठीक है, मान लीजिए। अब यहाँ पे समझो, अब हम लोग जानते हैं कि चूंकि हम लोग एक बात जानते हैं कि लाभ प्रतिशत बराबर क्या होगा, सारे बच्चे बोलिएगा सर प्रॉफिट परसेंट बराबर क्या होता है, तो सभी बच्चे को पता होता है सर ये विक्रय मूल्य selling price minus cost price यानी कि क्रय मूल्य। और याद रखिएगा प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट हमेशा हमेशा के लिए कॉस्ट प्राइस पे निकालता है, यानी कि क्रय मूल्य पे, और इसको हिंदी में आप लोग लागत मूल्य भी कई बार बोल देते हैं, ठीक है। तो अपन क्या हो जाएगा क्रय मूल्य। जितना आप जानते थे इसको खत्म करिएगा। अब हम मान को रखना चालू कर देंगे। आप बताइएगा सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य कितना दिया सर, डेढ़ सौ। लाभ प्रतिशत कितना दिया, पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट परसेंटेज के नीचे कितना आएगा बोलो, सौ आएगा, ठीक है। आ जाइए सर, ये हो गया यहाँ पे डेढ़ सौ आ जाएगा माइनस क्रय मूल्य को रहने देना। अच्छा क्रय मूल्य को अगर आप चाहें तो यहाँ पे है ना क्रय मूल्य जब सीधा एक्स ही रख दो, क्योंकि उसको हम एक्स यहाँ पे माने थे, इससे सवाल थोड़ा सा आसान तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो सर यहाँ पे क्या करूं, हम बोले कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। एक बार आप देखिएगा कैंसिल होगा बेटा तो ये एक बटे चार होगा, चार से गुना करोगे नहीं, एक्स बराबर। देखिए कैलकुलेशन आपको यहाँ पे ना रफ में करके करना है, यहाँ पे काट पीट के नहीं दिखाना है। Mains में जब लिखते हैं तो काटने का जो तरीका है वो रफ में करिएगा, यहाँ पे मत दिखाओ काट पीट के। तो पच्चीस चौका चार, चार से गुना कर दूं तो क्या होगा सर, ये हो जाएगा छह सौ हो जाएगा, और चार से गुना ये भी होगा माइनस का फोर एक्स। तो देखिए ध्यान से इधर आ गया कितना sir, four x plus x five x बराबर कितना होगा, छह सौ हो जाएगा। और यहाँ से आप देखेंगे तो जो x बराबर होगा वो क्या होगा, एक सौ बीस। अतः अतः लिख लिया आंसर सारे बच्चे, अतः क्रय मूल्य या लागत मूल्य बराबर बराबर एक सौ बीस रुपया, एक सौ बीस रुपया। तो ये फाइनल आपका आंसर हो जाएगा। उत्तर आप इसी को लिख सकते हैं, आंसर आ जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं दो मार्क्स में आपको बहुत ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, सिंपल एक छोटी सी कॉन्सेप्ट। तो लाभ प्रतिशत होती क्या है, क्या डेटा दी गिवन है, इन सभी को एक बार आप क्या करें लिख करके आप सिंपली सॉल्व कर लें, बहुत ज्यादा पैनिक नहीं होना है। हाँ अगर कोई बच्चा प्री में होता तो स्वाभाविक है वो पेन नहीं चलाता, क्योंकि पच्चीस परसेंट लाभ का मतलब सौ का सामान एक सौ पच्चीस में बेच दिए, और ये बोला नहीं सर हम एक सौ पच्चीस में नहीं बेच रहे हैं ना, तो एक सौ पच्चीस का मान कुछ और होगा तो वहां से हम और जल्दी कर सकते थे, लेकिन उतना जरूरत नहीं है। आप Mains के बच्चे हैं तो आपको Mains की तरह सोचना होगा। आइए क्वेश्चन आपको यहाँ पे करा रहा हूँ। देखो ट्रेन का एक सवाल पूछा था, बहुत ही खूबसूरत सवाल है, दो हज़ार सत्रह में दो मार्क्स का सवाल है। तो सर आपको Mains की तरह लिखना हो, क्या दिया है पहले क्वेश्चन पढ़ो। एक रेलगाड़ी का जो चाल है बेटा पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, एक समान चाल से चल रही है, चौबीस मिनट में कितना दूरी तय करेगा। सबसे पहले क्वेश्चन में देखो गिवन डेट में दो डेटा दिया हुआ, क्या क्या दिया है सर, एक तो यहाँ पे टाइम दिया हुआ, दूसरा इसकी चाल दिया हुआ है। तो शुरुआत करिए, कोई दिक्कत नहीं है। गिवन डेट हल आने के सॉल्यूशन में पहले जो दिया है उसको लिख लीजिएगा। दिया है रेलगाड़ी की चाल रेलगाड़ी की जो चाल है कितना बेटा सर, रेलगाड़ी की जो चाल है आप यहाँ पे देख सकते हैं वो हमारा 75 किलोमीटर पर आवर, 75 किलोमीटर पर आवर तथा ठीक है समय बराबर, समय भी तो दिया हुआ है, कितना दिया 24 मिनट। लेकिन ध्यान सुनिएगा 24 मिनट, मिनट नहीं चलेगा, क्यों? जब आपके चाल किलोमीटर पर आवर में तो आपको जब भी लेना पड़ेगा समय को जो है सो आपको आवर में चेंज करनी पड़ेगी। फिर आप बोलो एक चीज बताओ मिनट को आवर में चेंज कैसे करूं, तो सिंपल तरीका है आपका कि आप इसको 60 से भाग देना। हालांकि यहाँ से मैक्सिमम बच्चे इस बात को समझते हैं, यहाँ पे मुझे बहुत ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है, है ना। या तो इसको यथार्थ करके हालांकि दिखाई दो बेटर है, डायरेक्ट लिखने से दिखा दो कि सर 24 को है ना इस 60 से डिवाइड कर देंगे और यहाँ से हो जाएगा कितना, देखो बारह दूनी चौबीस, बारह पंचे साठ आवर्स है ना, ये हो जाएगा आपका आवर्स, तो ये समय हो जाएगा आपका, राइट। अब आपको एक बात सभी को पता होगा, क्या पूछा है कि सर समान चाल से इतना में चली गई दूरी बताओ, ठीक है। तो लिखो तय की गई दूरी बराबर, तय की गई दूरी, सभी को बताना सर दूरी बराबर क्या होता है। बोलो सर दूरी बराबर हमको बहुत अच्छे से पता है। बोले क्या होता है, चाल गुने समय। बोले बहुत बढ़िया, क्या होता है बेटा, चाल गुने समय। इस सभी बच्चों को, मैक्सिमम बच्चे को पता है। तो आप बताओ चाल कितना है सर, चाल तो हमारा 75 किलोमीटर पर आवर था जी, और इस समय कितना सर, दो बटे पांच आवर्स। तो अब सारे बच्चे देखना ये आवर्स आवर्स कट जाएगा, 5 से कराओगे कितना बेटा, पंद्रह बारह, पंद्रह गुने दो कितना हो गया 30, यानी कि सर यहाँ से 30 किलोमीटर आएगा। ये आवर कट जाएगा, यहाँ पे ऊपर में यहाँ पे नीचे है, अतः लिख लो, अतः लिख लिया, अतः 24 मिनट में तय की गई दूरी बराबर 30 किलोमीटर, अतः आंसर आ गया। अतः 24 मिनट में तय की गई दूरी, तय की है ना, तय की गई दूरी इक्वल टू इक्वल टू बराबर 30 किलोमीटर। बस इतनी सी काम करना था आपको, 2 मार्क्स पूरा मिलेगा। हमने देखा कि एक भी आंसर, एक भी स्टेप हमने छोड़ा नहीं, कभी एक भी स्टेप हमने नहीं छोड़ा, देख लो एक बार आप। तो इस तरीके से आपको आगे बढ़ना होगा ताकि आप बहुत प्रॉपर वे में समझ में आगे जा सकते हो। तो हमने क्या देखा, 2 मार्क्स के 2 क्वेश्चन देखा और 2 क्वेश्चन को लिखने का एक सटीक तरीका हमने देखा। जो आपको दिया उसको लिख लो, आपको पता है कि दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। चाल और समय आपको दोनों दिया गया था, बस एक यूनिट कन्वर्जन का ख्याल रखना होगा। यूनिट को कन्वर्ट करते समय गलती करोगे तो वो आपको बहुत जगह नुकसान करेगा ना, क्योंकि किलोमीटर पर आवर है तो वो आवर हमेशा आवर को एक्सेप्ट करेगा। मीटर पर सेकंड में होता तो ये समय को हम लोग क्या करते, सेकंड में चेंज कर लेते, क्योंकि वो आपको सेकंड ही एक्सेप्ट करता, राइट। तो 2 क्वेश्चन मैं लिख चुका, ये आपके सवाल एक वैदिक Maths का 4 मार्क्स में सवाल था। ये क्वेश्चन के कराने का एक वजह है क्योंकि आप लोगों को बहुत पता नहीं, जब बीजांक से जांच करने का जो सवाल बोल दिया जाता है, बच्चे को लगता है सर ये बीजांक से मेथड से जांच करते कैसे हैं, थोड़ा ये बता दीजिए मुझे। हम बोले आ जाओ बताते, टेंशन ना लो एक करके, है ना। जैसे कल भी पिछले क्लास की जो लेक्चर्स था पार्ट 2, उसमें हमने आपको वैदिक मैथ्स की एक कैलकुलेशन का निखिलम विधि से बताए थे कि निखिलम विधि से गुना कैसे करते हैं। ये आपके एक अलग नया विधि है जिसका नाम होगा, देखो यहाँ पे बराबर से है ना, ऊर्ध्व त्रिभ्याम विधि। तो बोला है कि सर इसको आप लोग गुना करो, तो मैं पहले समझाता हूँ कि इस मेथड को कितना प्रॉपरली हम लोग समझ सकते हैं। तो चार मार्क्स का मतलब दो मार्क्स से आपके मल्टीप्लिकेशन के मिलेगा, दो मार्क्स आपका ज्ञान जो जांच करोगे ना उत्तर का, बीजांक विधि से जो उत्तर का जांच करो बेटा, दो मार्क्स उसका है, ध्यान रखना ना। तो आपको अच्छा मान लो कोई ऐसे बच्चे भी एग्जाम हॉल में, सर मान लो कि हम बीजांक का जांच करना नहीं जानते हैं, तो सवाल को टच नहीं करो क्या? बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। आपको मल्टीप्लिकेशन आता है तो मल्टीप्लिकेशन करके आ जाइएगा, दो मार्क्स तो मिलेगा आपको। छोड़ने से बेटर है कि है ना, समय कि नहीं, something is better than nothing. तो आपको ये समझना पड़ेगा कि सर आपको छोड़ के नहीं आना है। आप किसी भी क्वेश्चन को कम से इनिशिएट तो करिए, क्योंकि स्टेप मार्किंग है आपका, समझिए इस बात को। बिल्कुल खाली छोड़ के बजाय कि आप कुछ तो बना के आए आप कम से कम, है ना, उसकी मार्क्स वहां पे ऐड होती है। चलिए तो हम पहले इसको गुना करेंगे, फिर हम लोग बाद में क्या करेंगे, बीजांक विधि से प्रूफ कर लेंगे। तो हल में सबसे पहला काम विधि का नाम लिखे, कौन सी विधि से, तो ऊर्ध्व त्रिभ्याम है ना, ऊर्ध्व त्रिभ्याम विधि, भ्याम विधि से। इस विधि को भी हम समझा देते, घबराना मत, है ना बेटा। आ जाओ, पहले विधि को समझ ले, बाद में लिखेंगे। हम चाहते हैं कि पहले नॉलेज को डेवलप कर लो, आ जाओ। जैसे अगर हम किसी दो डिजिट का नंबर को देखो, जैसे हम यहाँ पे 23 और मान लीजिएगा 34 को गुना करना होगा, तो आपका यहाँ पे स्टेप सुन लो, बड़ा सिंपल है। पहले स्टेप समझाऊंगा तो मजा आएगा पढ़ने वहां पे ना। देखिए अगर दो यहाँ पे दो डिजिट में तीन स्टेप है, कौन कौन, पहला स्टेप क्या बोलता है, दोनों की इकाई अंक को गुना कर लो, दोनों की इकाई अंक को गुना कर लो, तो सर चार तिया बारह का दो कैरी वन, ठीक है, कैरी वन यहाँ पहुंचा देना। दूसरा स्टेप क्या बोलता है बेटा कि इन दोनों नंबर को क्रॉस में मल्टीप्लाई करके गुना करना है। मतलब पहला विधि में क्या हो गया सर, तीन और चार को लेके गुना कर देना है। दूसरा स्टेप क्या बोलता है सर, दो और तीन जो लोग है ना सर, इसको ना क्रॉस मल्टीप्लाई करके गुना कर लेना। अच्छा जोड़ दो सर, दो गुने देखो ना, दो गुने चार कितना हो गया, आठ प्लस तीन तिया नौ, सत्रह हो जाएगा जी सर। तो सत्रह प्लस एक कैरी कितना होगा बोलो, अठारह का क्या हो गया, आठ कैरी एक आगे फॉरवर्ड कर दो। और आखिरी स्टेप क्या होता है बेटा बताओ यहाँ पर बोलो सर, आखिरी स्टेप होगा कि आखिर दहाई अंक को दोनों को गुना कर देना, ठीक है। तो सर दो गुने तीन कितना हो जाएगा जल्दी से बताओ सर, छह होगा, और यहाँ पे कैरी कितना हो जाएगा सात। ये दो डिजिट के नंबर थे, लेकिन यहाँ पे तीन डिजिट है, हम बोले कोई दिक्कत नहीं है। तीन डिजिट में क्या करते हैं समझ लो, हम चाहते हैं सीखो, नॉलेज भी होना बहुत जरूरी है। तीन डिजिट का कोई भी नंबर को अगर लेते जा रहे हो आप लोग है ना, जैसे यहीं पर कोई नंबर है, जैसे यहाँ पे है ना, यहाँ पे टू फोर वन फाइव आ गया मान लो, टू फाइव फोर आ गया, तो बेटा यहाँ पे तीन डिजिट में क्या करते हैं, आपके स्टेप बढ़ने वाले हैं। इस बार स्टेप बढ़ेगा, हम बोले कैसे, पहले स्टेप में दोनों की इकाइयों को गुना करोगे, दूसरा स्टेप में आप इनके दो दो डिजिट को ले लोगे इधर इधर राइट साइड से राइट, तीसरा स्टेप में तीन तीन डिजिट का क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, चौथा स्टेप में आखिरी के दो डिजिट और पांचवें स्टेप में क्या होगा बोलो, दोनों के है ना क्या कर मतलब हंड्रेड प्लेस को गुना करना होगा। जी सर समझ में आ गया, यहाँ पे पांच स्टेप लगेगा, तो यहीं पर हम वसी काम से यहाँ पे करने जा रहे हैं। ध्यान सारे बच्चे सुनिएगा ना।
थ्री टू वन इंटू यहाँ पे समझना फोर फाइव टू। देखिए गुना कैसे करते हैं, इसको मल्टीप्लाई करना होगा, पहला स्टेप यहाँ पे लिखना पड़ेगा सारे बच्चे को ना, पहले गुना फिर जांच कर लेंगे। पहला स्टेप क्या होता है पहले समझ लेते हैं, यही लिख दूंगा पहला स्टेप। पहला स्टेप बोलता है सर दोनों की इकाई अंक को लेना है, है ना, और गुना कर लेना है, इन दोनों का गुना करेंगे, मतलब ये क्या होगा सर, ये वन इंटू टू होगा, मतलब क्या होगा बेटा टू होगा, तो यहाँ पे टू लिख दिया करो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। चलिए दूसरा स्टेप यहाँ पे क्या होता है समझना सारे बच्चे ध्यान से। सर इसके दो दो डिजिट को लेना है, टू वन और फाइव टू। अब हम लोग क्या बोले थे, हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा सर, टू इंटू टू कितना हो जाएगा बोलो, फोर प्लस सर ये वन इंटू फाइव, तो यहां से क्या बोल सकते हो सर, फोर प्लस फाइव का मतलब हो गया नाइन, आराम से ना, या तो आप डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, दो दो यहाँ पे चार लिख लो, वन इंटू फाइव को यहाँ पे फाइव दिखा सकते थे, जिसका मतलब हो गया नाइन, तो यहाँ से हम लिख लेंगे नाइन। अभी भी कोई कैरी वगैरह नहीं हो रहा, आगे बढ़िए फटाफट से, राइट। तीसरा स्टेप सुनिएगा सारे बच्चे एक साथ, ये हो जाएगा थ्री, ये आपको Mains में लिख के दिखाना होगा जो मैं स्टेप लिख रहा हूँ बेटा, है ना, ये हो जाएगा फोर फाइव टू। यहाँ पर स्टेप क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करने का तरीका देखना, बीच वाले को भी आपस में गुना करना और सबको आपस में जोड़ना पड़ेगा। तो सर गुना करूं, हम बोले हाँ, तीन गुना दो कितना हो जाएगा छह, प्लस वन इंटू फोर कितना हो जाएगा फोर, प्लस टू इंटू फाइव कितना हो जाएगा टेन हो जाएगा। तो यहाँ से एक बार सारे बच्चे देखना सर, ये हो जाएगा ट्वेंटी। बहादुरों ट्वेंटी का जीरो लिखना पड़ेगा, है ना, इधर आप देख सकते हैं कहीं भी आपको यहाँ पे है ना कहीं भी कैरी अभी तक नहीं मिला है, देख लो दो दूनी चार और ये पांच नौ था। अब यहाँ पे ट्वेंटी का जीरो होगा और ये कैरी को आगे फॉरवर्ड यहाँ पे कर देते हैं, देख लो कैरी को फॉरवर्ड करने का तरीका सीख लो सारे बच्चे ना। तो ट्वेंटी आगे आइए, चौथा स्टेप सुनिए सारे बच्चे ध्यान से। सर अब इधर से दो डिजिट ले लो ना, ठीक है, ये क्या होगा थ्री टू और बहादुर कितना हो जाएगा बोलो फोर और फाइव। क्या कर रहा है सर, क्रॉस मल्टीप्लाई करके, है ना, तो क्या होगा चार दूनी आठ हो जाएगा प्लस पांच दिया कितना हो जाएगा बेटा पंद्रह, तो सर ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। लेकिन भूलिएगा मत बहादुर, एक आपका कैरी भी था हो गया ना जी सर, कैरी कितना देखो यहाँ पे sir twenty three plus carry two, twenty five का फाइव कैरी आपको फॉरवर्ड दो आगे कर देना है। और आखिरी स्टेप पांचवा स्टेप में जब आपका आंसर होगा वो क्या होगा, दोनों का हंड्रेड प्लेस को ले लेना है सर और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, राइट। यानी थ्री इंटू फोर का मतलब क्या होगा बेटा ट्वेल्व, और यहाँ से कैरी कुछ था क्या सर, कैरी टू है ना सर, ट्वेल्व प्लस टू कितना हो जाएगा फोर्टीन। अतः जो है सो, अतः उत्तर जो होगा आपका सर, अतः जो उत्तर होने वाला आपका बताओ क्या होगा सर, इसका जो उत्तर होगा ये one four five zero nine two. बात क्लियर हुआ क्या, ये जाके आपका उत्तर हुआ। यहां तक सॉल्व करेंगे आपको सिर्फ दो मार्क्स मिलेगा। अब बीजांक का गुणाम, तो सबसे पहले सर ये बीजांक क्या होता है ये समझा दीजिए हमको। हम बोले किसी भी डिजिट का जो सम करते हो ना, डिजिट के सम जो है ना वही बीजांक है। तो डिजिट का सम करके देख लेते हैं सर, हाँ डिजिट का सम करेंगे तो वही बीजांक कहलाता है, समझा कि नहीं। तो यहां तक सारे बच्चे उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा, इसको हम आगे लेके जा रहे हैं नहीं।
तो 321 और चार सौ बावन को हम आइए बीजांक से गुना करते हैं। बीजांक का मतलब क्या है, इन दोनों नंबर का गुना हो गया तो इसका एक रिजल्ट मिल गया चौदह पचास बिरानवे मिला क्या जी सर। तो इन दोनों का जो है सो बीजांक, बीजांक बोले तो पहली संख्या का बीजांक गुने दूसरी संख्या का गुना है बीजांक बराबर गुणनफल का बीजांक जो होगा वो बिल्कुल क्या होगा, उत्तर के बीजांक के बराबर आना चाहिए, मतलब left hand side right hand side बराबर होनी चाहिए। ऐसा है तो ठीक है जी सर। तो आइए आगे बढ़े हम लोग, इसी को हम आगे लेके जा रहे हैं। डेटा रखना 321 और चार सौ बावन। अब हम लोग जांच कर रहे हैं ना, अब हम लोग क्या कर रहे हैं बेटा, जांच करने जा रहे हैं बीजांक का, ठीक। तो कैसे करते हैं सर, देखो यहाँ पे पहली संख्या, देखो ध्यान सारे बच्चे देख लेना, ये बीजांक बहुत समझना पड़ेगा, ये जो बीजांक है ना, ये बीजांक, ये बीजांक को अच्छे समझना बेटा, है ना, ये दिक्कत कर देगा आपको। पहली संख्या का बीजांक गुण दूसरी संख्या का बीजांक बराबर बेटा गुणनफल का बीजांक, ये आना चाहिए, बराबर आना चाहिए ना, गुणनफल का बीजांक, और ये जो होगा यही होगा आपका उत्तर का बीजांक, समझा कि नहीं। तो left hand side right hand बराबर होनी चाहिए, जांच का मतलब यही है, तो समझा, ठीक है सर। और आपको बीजांक का मतलब क्या बोले, जैसे बोलो ना वन टू थ्री, इसका बीजांक क्या होगा, बीजांक निकाले मतलब डिजिट सम कर लो, three plus two five plus कितना हो गया एक सिक्स, यानी इसका बीजांक कितना हो गया सिक्स। तो किसी भी नंबर का अगर बीजांक निकालने की बात करें तो समझ जाइएगा नहीं। तो सर ये थ्री ट्वेंटी वन था और कौन सा नंबर था थ्री ट्वेंटी वन और फोर फाइव टू। तो सर पहली संख्या यहाँ पे क्या देख लो थ्री ट्वेंटी वन इंटू बोलो बेटा बराबर से सर फोर फाइव टू, इसका रिजल्ट क्या मिला था सर, गुणनफल यहाँ पे देख लो क्या है सर, गुणनफल की बात करें चौदह पचास बिरानवे था क्या सर, चौदह पचास बिरानवे, ठीक है। तो आइए इसका हम एक बार बीजांक देखते हैं फटाफट से, दोनों से बीजांक बराबर आ रहा है कि नहीं, चेक करिए बीजांक फटाफट से। सर इसका बीजांक जोड़ू, हम बोले one plus two three plus कितना हो गया थ्री सिक्स हो गया, बहादुरों इधर आओ, यहाँ पे जोड़ो सर, हम बोले हाँ पाँच दो सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह भी, ग्यारह भी जब देखो ग्यारह आ गया तो ये डबल डिजिट है, तो फिर से इसका डिजिट हमको जोड़ लो। बीजांक का मतलब क्या करो, संख्या का डिजिट हमको करके सिंगल डिजिट में लाना है आपको। अब इनको जोड़े तो इलेवन आ गया, तो इलेवन फिर से देखो डबल डिजिट आ गया, इसको जोड़ सकते हो वन प्लस वन टू, यानी कि इसका बीजांक क्या हो गया बेटा टू हो गया। बात समझ में आया क्या? चलिए सारे बच्चे यहाँ समझना, इसका बीजांक जोड़ लो, हम बोले हाँ। अच्छा नाइन जो हो जाता तो नाइन का मतलब जीरो, समझा, नाइन अगर कभी आ जाए तो उसका मतलब जीरो हो जाएगा, समझ में आया है ना सर। यहाँ बताओ, हम बोले हाँ देखो ये नाइन हो गया, यहाँ पे देखते चलना सारे बच्चे ना एक साथ, ये तो यहाँ पे नाइन हो गया सर, ये नाइन और ये पांच चार नाइन, नाइन मतलब नाइन जीरो उसको लेते नहीं है, तो फाइनली क्या हो जाएगा टू प्लस थ्री, इधर से बीजांक देख लो कितना होगा थ्री होगा, है ना सर। अगर पूरा करें तो हम बोले कर लो कोई दिक्कत, तभी सेम आएगा। देखो नौ और नौ अठारह, अठारह देखो नौ और नौ अठारह हो गया, अठारह और तीन बताओ जल्दी इक्कीस, इक्कीस का मतलब बोलो फिर से बीजांक जोड़ो सर, वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री। अगर वैसे बच्चा नहीं समझेगा ऐसे समझ लो। अगर आपको ये समझने में दिक्कत जा रहा है सर नाइन का मतलब जीरो, तो कोई दिक्कत नहीं, ओवरऑल जोड़ लो तो ट्वेंटी वन आ गया। ट्वेंटी वन का बीजांक कितना हो गया थ्री। अभी चेक करो इधर, इधर से कितना बोला सर छह दूनी बारह है ना, तो बारह का इधर थ्री रहने दो बीजांक, तो इसका बीजांक जोड़ो टू प्लस वन कितना हो गया बेटा थ्री, तो थ्री और थ्री बराबर हो गया क्या, तो यही हो तुम्हारा प्रूफ हो गया। देखो बीजांक दोनों का क्या हो गया बराबर है ना, अतः उत्तर का बीजांक वही होगा थ्री, अतः उत्तर का बीजांक कितना हो गया आपका बताओ। देख लो प्रूफ है क्या, जांच का मतलब यह कि लेफ्ट हैंड साइड राइट से बराबर है कि नहीं, तो उत्तर का बीजांक भी थ्री होगा है ना, देख लो। तो बिल्कुल जांच हो गया, अब आपको कुछ भी नहीं करना है। मतलब यही होता है बीजांक के जांच करने का मतलब है डिजिट सम लेफ्ट राइट करके क्या करो, इक्वल कर दो, बात खत्म। तो बिल्कुल इक्वल चल रहा है, मतलब हम बिल्कुल सही मल्टीप्लाई किए हैं। अगर ये नहीं होता मतलब आपका प्रोडक्ट कहीं ना कहीं गलत था। तो इसका दो मार्क्स मिलेगा बेटा, दो मार्क्स इसका मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं हर बच्चे को ये बात स्टेप क्लियर है, ठीक है। अब अगला हम सवाल लेकर आ रहे हैं, यहाँ पे देखिएगा चार मार्क्स का सवाल दो हजार सोलह में पूछा गया था। एक बेहतरीन क्वेश्चन है बेटा, एक एवरेज का सवाल है और अच्छा सवाल है। चार मार्क्स का है तो उसको चार मार्क्स तरह इज्जत दिया करो, है ना। एवरेज का मतलब मुझे पता है सर, चार नंबर बोलोगे चारों को जोड़ के चार से भाग देंगे। अगर आप दस नंबर बोलोगे सर दसों को जोड़ेंगे और दस से भाग देंगे, लेकिन रुक जाइए, Mains है तो स्टेप वाइज लिखना पड़ेगा आपको ना। चेक करिए क्या बोला सर, पंद्रह लड़कों का जो औसत आयु है बेटा वो पंद्रह वर्ष है और बीस लड़कियों की औसत आयु कितना बोलो चौदह वर्ष है। तो बोला सर यदि लड़के और लड़कियों को मिला दिया जाए तो पैंतीस विद्यार्थियों का औसत आयु क्या होगा। एकदम रद्दी क्वेश्चन है, प्री के लिहाज से देखोगे तो बहुत जल्दी बनाओगे, लेकिन Mains में क्या होता है फुल इज्जत देना पड़ता है। इज्जत इज्जत नहीं दोगे तो बुरा मान जाएगा, समझा। तो इज्जत दो, आओ इधर आओ, पहले जो दिया गया उसको लिख लो एक बार, है ना। क्या दिया बताओ, दिया है क्या, तो यहाँ पे पंद्रह लड़कों का औसत आयु लिख लो भाई, चार मार्क्स में तो आपको लिखना पड़ेगा। पंद्रह लड़कों का औसत आयु, आराम से आराम से ना। सत औसत आयु क्या होगा, हम बोले औसत आयु तो सवाल दिया ही है, यही तो दिया है, कितना दिया है जी बोलो, पंद्रह वर्ष। तो पंद्रह वर्ष, देखिए हमको पंद्रह लड़कों का कुल आयु चाहिए, क्योंकि पैंतीस बच्चे का अगर औसत आयु चाहिए तो पैंतीस बच्चे के कुल आयु निकाल लेना होगा और पैंतीस से डिवाइड कर दोगे आप, राइट। तो यहीं पर आप निकाल लो, तो पंद्रह लड़कों का औसत आयु दिया है तो पंद्रह लड़कों का कुल आयु निकालो ना यार, पंद्रह लड़कों का कुल आयु निकाल लो, कुल आयु। तो सर कुछ नहीं करते ना, तो पंद्रह को पंद्रह से गुना कर लो ना सर, तो कितना हो जाएगा बोलो दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस वर्ष आ जाएगा। यानी कि यहां से आपने क्या देखा बोला सर पंद्रह लड़कों का जो है सो टोटल आयु निकाल लिए जी। अब आप देखो लड़कियों का कितना था बेटा, बीस लड़कियों का, यहां लिखूं हम्म बीस लड़कियों, देखो बीस लड़कियों का औसत औसत आयु कितना होगा जल्दी से बताओ सर, चौदह वर्ष। क्या होगा बेटा, चौदह वर्ष। लेकिन हमको नहीं सर, हमको बीस लगा टोटल चाहिए, हम बोले हाँ ठीक है, तो यहीं से निकालो बीस लड़कियों का, है ना, बीस लड़कियों का, है ना, यानी total age of twenty girls equal to, English में क्या लिखोगे, है ना, given that age on average age of fifteen boys equal to fifteen years, यहां लिखना है sir total age of fifteen boys equal to fifteen into fifteen equal to two to five years. आगे यहाँ पे age average age of twenty girls equal to fourteen years, है ना, इसलिए टोटल एज ऑफ फिफ्टीन है ना, सॉरी ट्वेंटी गर्ल्स इक्वल टू क्या करोगे, यानी बीस लड़कियों का कुल आयु, कुल आयु क्या होगा जल्दी से कमेंट करके बताओ सर। ये हो जाएगा सिंपल सर, ये तो चौदह साल दिया, गुने दो कर देंगे हम लोग, बोले ठीक है सर, तो यहाँ से क्या होगा दो सौ अस्सी वर्ष। तो ये अभी हाँ, यानी टोटल लड़कों का उम्र निकल गया बेटा, टोटल लड़कियों का भी उम्र निकल गया है। अब हम पैंतीस विद्यार्थियों को औसत आयु निकालने जा रहा हूँ, देख लो ध्यान से, है ना, आ जाओ, है ना। इसलिए पैंतीस विद्यार्थियों या फिर लड़का लड़की की बात वही है, पैंतीस विद्यार्थियों का औसत आयु कैसे निकलेगा? अरे सर बहुत सिंपल है, तो पैंतीस बच्चों का कुल आयु ऊपर में रहेगा, पैंतीस से भाग देंगे, लेकिन पैंतीस में कुछ लड़के भी हैं बेटा, कुछ लड़कियां भी हैं, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा लड़कों का कुल आयु प्लस लड़कियों का कुल आयु, लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है, लड़कों का कुल आयु, ठीक है, कुल आयु प्लस प्लस लड़कियों का, लड़कियों का, लड़कियों की कुल आयु लिख लिए बेटा, कुल आयु। यहां के बाद सुनो ध्यान से, और डिवाइड क्या कर दोगे बताओ सर? डिवाइड जो करेंगे सर वो 35 कर देंगे। ये बात सभी को क्यों, टोटल संख्या कितना 35, तो यही सवाल खत्म हो गया, दम तोड़ दिया सवाल ने। तो लड़के लड़कों का टोटल आयु कितना सर 225 आप बता दो, प्लस लड़कियों का कितना सर 280, और हमको किससे डिवाइड करना बेटा 35 से। तो यहीं से आप जल्दी से मुझे बता देना कि 200 और 200 400 यहाँ पे समझो, प्लस यहाँ पे 80 और 20 505, तो सर ये हो जाएगा 505 और डिवाइड बाई कितना होगा 35। अगर हम देख पा रहे हैं 5 से भाग दूं, हम बोले सर तो 500 से भाग देंगे सर, यहाँ से हो जाएगा 101 डिवाइड बाई कितना बोलो 7, तो सर ये 15.8 आ गया, 15.8 वर्ष। तो यहाँ से आंसर आ गया। अतः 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 35 विद्यार्थियों का औसत आयु बराबर कितना हो जाएगा बोलो, लिख लेना। अतः 35 विद्यार्थियों की औसत आयु इक्वल टू कितना जी बोलो 15.8 ईयर्स, ये हो जाएगा तुम्हारा उत्तर। समझ में आया? तो चार मार्क्स में इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं करना। यहाँ पे लिख लीजिए अतः पैंतीस विद्यार्थियों का औसत आयु बराबर 15.8 ईयर्स, ठीक। तो इस तरह से चार मार्क्स से कोई सवाल अगर आ जाता आपके पेपर में, अगर एवरेज से, तो बात करेंगे। हमारा अगला जो वीडियो होगा उसमें हम प्रयास करेंगे कि माध्यमाधिका बहुलक वगैरह से भी हमने क्या करें, क्वेश्चन रखे, प्रोबेबिलिटी से सवाल को टच करें, जो मैक्सिमम जिस चैप्टर से क्वेश्चन बन सकता है उसी की बात कर रहा हूं। अब अठारह के बाद एक ट्रेंड होता है जिसको उम्मीद करता है कि आप भी पकड़ लिए होंगे, मैंने पकड़ लिया है कि किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किससे नहीं पूछेगा, ये सब कुछ ट्रेंड को आपको समझना होगा। और उस ट्रेंड को समझते हुए गाइस ये हम चार सेशन को डिजाइन किए हैं, जिसमें आज आप लोग मेरा तीसरा वीडियो देख रहे हैं। एक वीडियो आपको और मिलेगा मेरा, जिसमें चार वीडियो के माध्यम से मैं ये समझाना चाहूंगा आप सभी को कि आखिर क्वेश्चंस किस पैटर्न के पूछे जा रहे हैं, वहां पे किससे आपको वहां पे रिएक्ट करना है, किस तरह से लैंग्वेज आपको बना करके सवाल का आंसर देना है। उम्मीद करते हैं सभी को क्लियर होगा। बहादुर आइए हम देखते हैं। एक क्वेश्चन बड़ा ही खूबसूरत सवाल है जो एट मार्क्स में पूछा गया है, दस मार्क्स में पूछा गया है दो हज़ार तेरह में, है ना। तो दस मार्क्स के सवाल को कैसे हम लोग टैकल करेंगे, इन बातों को समझना पड़ेगा। चलिए स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे सवाल का, आइए हम लोग शुरुआत करते हैं, राइट। क्वेश्चन को एक बार पढ़िए फटाफट सारे बच्चे जितने इसको देख पा रहे हैं। आइए, अगर इस सेशन आपकी यूजफुल लग रहा है, अगर फ्रूटफुल है आपके लिए, तो आप अपने दोस्तों तो जरूर शेयर कर दें जो जो बच्चे खास के इस बार Mains लिख रहे हैं। वैसे एस्पिरेंट जो अगले साल Mains लिखने वाले हैं उनके लिए भी सेशन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनको एक साल कम से कम पहले आइडिया लग जाएगा कि सर आपको Mains में किस तरह से लिखना है। वो सतर्क हो जाएगा, इस वे में प्रैक्टिस करना चालू करेगा। अगर वो हम, हम तक किसी माध्यम से पहुंच सकता है तो पहुंच भी जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना। क्वेश्चन को अगर हम पढ़ते हैं तो बड़ा सिंपल है। बड़ा संतोष ने सर एक है ना टोटल, सबसे बता, सबसे पहले टोटल ये ना तीन सौ बीस किलोमीटर की जर्नी कवर किया है। मैं बता दूं संतोष टोटल दूरी तीन सौ बीस किलोमीटर कवर किया है और इसको टोटल जो समय लगा छह घंटा। मैं इस बात को पहले क्लियर कर देता हूं, तीन सौ बीस किलोमीटर की दूरी को छह घंटे में कवर अप किया है। आगे ये बोल रहा है, देखो तीन सौ बीस को ना दो भागों में कवर किया है, पहले इनिशियली कुछ किलोमीटर की दूरी कवर किया है और बाद में जो बच गया उसको कवर किया है। और बाद में बता दूं आपका चाल अलग अलग था। जब इनिशियली कुछ दूरी कवर की उस केस में आपका चाल कितना था बेटा बोलो साठ किलोमीटर, और बाद में जो दूरी कवर की वो उसका चाल कितना था बोलो चालीस। तो क्वेश्चन बोला सर बताइए कितना समय लगा होगा उसको इनिशियली दूरी को कवर करने में। हम बोले ठीक है भाई आ जाइए, पहले कुछ दिया है उसको लिख लेते हैं फिर हम लोग मान लेते हैं, नहीं आ जाओ। आठ दस मार्क्स में है तो फुल इज्जत के साथ बात करना इनसे, है ना, ऐसे बात मत कर लेना। सॉल्यूशन यानी कि हल में क्या करोगे, गिवन डेट, गिवन डेट दिया है, ठीक है। देखो प्रारंभ लिखा गया यात्रा की प्रारंभिक चाल कितना बेटा, यहाँ पे लिख लो, दिया हुआ है यात्रा, हाँ लिखा ना यात्रा का प्रारंभिक, इनिशियल स्पीड ऑफ है ना जर्नी जो भी है लिख लेना इंग्लिश में, initial speed of journey equal to कितना दिया बेटा, है ना, 60 किलोमीटर। तो लिख लो यात्रा का प्रारंभिक, है ना, क्या सर, प्रारंभिक चाल 60 किलोमीटर, आप किलोमीटर पर आवर लिख लेना, मैं इंग्लिश में भी लिख दूं कोई दिक्कत नहीं है। तथा शेष है ना यात्रा का, है ना, तथा तथा यात्रा का शेष भाग, प्रारंभिक भाग लिए, प्रारंभिक भाग ले जोड़ना और भी अच्छा लगेगा सुनने में, है ना, प्रारंभिक भाग, यात्रा का शेष भाग, भाग, ठीक है, ठीक है, प्रारंभिक चाल या सर अंत या शेष भाग की चाल क्या होगा जल्दी बताओ। अरे सर वो तो दिया हुआ है, बोले कितना दिया भाई, बोला सर ये तो 40 दिया हुआ, ठीक है, 40 किलोमीटर पर आवर। ये दो बातें आपको जो दिया हुआ था ये बात आप समझ गए होंगे, राइट। तो सर इनिशियल स्पीड और फाइनल स्पीड आपको दिया गया है। आइए हम पहले मानते हैं टोटल दूरी दिया हुआ, लेकिन ये बात नहीं पता चला कि प्रारंभिक भाग में आपने कितनी दूरी कवर किया और शेष भाग में आपने कितनी दूरी कवर किया, दूरी के बारे में कुछ भी कमेंट नहीं किया है। तो यहीं से आपको मानना चालू करना होगा। माना let the distance travel in initial part equal to x kilometre, माना कि प्रारंभिक भाग में तय की गई दूरी, तय की गई दूरी बराबर, अरे सर ये तो x kilometre मान लेंगे हम लोग, ठीक है x kilometre मान लो, तो क्या होगा बेटा, प्रारंभिक भाग में तय की गई दूरी इक्वल टू x kilometre. अब यहां पे समझते ध्यान से ना, तथा शेष भाग, शेष भाग में, में तय की गई दूरी, 10 मार्क्स में थोड़ा सा संभाल के करिएगा, तय की गई दूरी बराबर होगा 320 माइनस एक्स, क्योंकि यहाँ पे एक्स चल चुके हैं और टोटल दूरी कितना था बताओ सर, इतना ही दिया हुआ है। ये जो दिया हुआ है इस बात को मैं उम्मीद करता हूं सभी बच्चे को लिख लिए होंगे। सर एक और चीज दिया हुआ, बोले क्या 6 घंटा, तो बता दूं 6 घंटा क्या है सर, ये क्या है, टोटल टाइम है, प्रारंभिक भाग में लगा समय प्लस शेष भाग में लगा समय जो है ना तय करने में, तो है ना, ऐसे लोगों प्रारंभिक भाग में तय की गई दूरी में लगा समय, अंतिम भाग की दूरी में तय की गई लगा समय बराबर कुल समय, यह दिया हुआ है। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है, यहाँ पे लिख दूं। अब प्रश्नानुसार जो दिया उसको लिखना चालू करते हैं हम लोग। प्रश्नानुसार प्रश्न ये बोल रहा है 6 घंटे जो है, देखिए ध्यान से, प्रारंभिक भाग में, मैं सिंपल लिखना चाहूंगा इसको, बहुत ज्यादा घुमाने की जरूरत नहीं है। प्रारंभिक भाग, प्रारंभिक भाग में लगा समय या प्रारंभिक भाग की दूरी में लगा समय, जो भी बोलोगे, प्रारंभिक भाग में लगा समय समय प्लस शेष भाग में लगा समय, भाग में लगा समय। आप चाहो तो दूरी को मेंशन कर सकते हो कि वो समझ जाएगा कि समय कहां लगा हुआ, ठीक है। तो शेष भाग में लगा समय जो बराबर है वो कुल समय है, बराबर कुल समय, ठीक है, कुल समय। यहां तक समय लिख लिया क्या? मैं कोशिश करता हूं कि इसको हम आपको आगे लेके चलते हैं ना, क्योंकि 10 मार्क्स में तो आपको हर छोटी छोटी बातों को मेंशन करनी चाहिए। यही तो खूबसूरती है कि आपको सीखना होगा कि सर 10 मार्क्स और 2 मार्क्स के सवाल में किन किन चीजों को स्किप करना है, किन को यहाँ पे लिखना है, यानी किसको लिखना है किसको छोड़ना है। अब हम यहाँ पे आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपको ये बात पता होना चाहिए कि सर जो समय होता है ना वो क्या होता है, दूरी बटे क्या होता है बेटा, चाल होता है। ये बात सभी को मैक्सिमम बच्चे को पता होगा। चलिएगा जी, यहाँ पे मैं आगे बढ़ रहा हूँ, एक बार मैं पेज को सिलेक्ट कर लूँ, सारे बच्चे देख लिख लो। Time taken in initial part plus time taken है ना in remaining part equal to total time. भाषा में बहुत ज्यादा उलझने की जरूरत नहीं है जी सर। तो प्रारंभिक में कितना दूरी चले थे जल्दी बताओ, समय तो लिख लिया आप लोग। सर प्रारंभिक में दूरी कितना चले थे एक्स, और यहाँ पे चाल कितना जल्दी बताओ। अरे सर चाल तो बड़ा सिंपल था सर 60 प्लस देखो अंतिम में कितना दूरी चले थे सर 320 माइनस का एक्स, और बेटा यहाँ पे कितना चाल था आपका 40, और ये बराबर जो टोटल समय था 6 घंटे था। अब जितना शिद्दत से हो सकता है इसको जल्दी से सॉल्व कर लीजिए, बाकी बात आपको अपने आप समझ में आने लगने वाला है। चलिए मार्क्स यहाँ पे कटेगा अगर डायरेक्ट करोगे तो, ठीक है सर। इसका एलसीएम ले लो, हम बोले ले लो सर, इसका एलसीएम तो 120 हो रहा है, बोले कोई दिक्कत नहीं है, 6 से भाग दोगे दो बार में तो 2 गुना एक्स यानी 2x हो जाएगा, 40 से भाग दो सर 3 बार में तो यहाँ से क्या होगा 3 इंटू क्या होगा बेटा 320 माइनस का एक्स और इक्वल टू जो है 6 है, रहने दीजिएगा सारे बच्चे को ना। मैं चाहूंगा इस 20 को इधर गुना कर दें तो ज्यादा बेटर होता, 120 को। चलिए यहां से क्या करो, 3 से हो जाएगा, हम बोले हाँ सर, तो क्या होगा टू एक्स प्लस बत्तीस तिया छियानवे मतलब नौ सौ साठ माइनस का थ्री एक्स और बराबर मैं इसको इधर गुणा करूंगा तो बरछक कितना होगा, बरछक बहत्तर मतलब सात सौ बीस। कैलकुलेशन देखते रहना सर, ये टू एक्स माइनस एक्स इधर माइनस एक्स बचेगा, यानी उधर भेज देंगे तो एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। ये माइनस एक्स और ये इसको इधर भेज दूं, बोलो हम मतलब कुछ भी अभी नहीं कर रहे, एक्स को एक साइड रख लो बेटा ना, टू एक्स माइनस का थ्री एक्स बराबर सेवन ट्वेंटी और ये उधर जाके क्या होगा नाइन सिक्सटी बन जाएगा, राइट। सर यहाँ भी नेगेटिव मान दे रहा, हम बोले हाँ माइनस एक्स बराबर यहाँ जल्दी से बता दो क्या होगा सर, यहाँ से बन रहा है 240, कितना बन रहा है माइनस का 240, तो माइनस माइनस कटेगा, यानी कि यहाँ पे क्या होगा बेटा एक्स बराबर कितना होगा 240 होगा, क्या होगा बेटा 240 होगा, राइट, 240 किलोमीटर। यानी यहां से एक बात तो कंफर्म हो गया है, ये व्यक्ति ने 320 किलोमीटर की दूरी में प्रारंभिक जो यात्रा किया था वो 240 किलोमीटर का किया था। समय ये क्वेश्चन ये नहीं बोला था, ठीक है, अतः प्रारंभिक दूरी तो समय आ गया है सर 240, लेकिन क्वेश्चन ये थोड़ा बोला था आपसे, बोला था सर मुझे समय बताओ, प्रारंभ इनिशियल पार्ट को जर्नी का जो था उसको चलने में समय कितना लगेगा। हम बोले भाई समय बराबर क्या होता बोलो सर, दूरी बटे चाल, दूरी 240 निकल गया, चाल 60 है मतलब 4 घंटा, तो इसको लिख के दिखाना, डायरेक्ट 4 घंटा नहीं बोल देना, ठीक है। तो यहीं से लिख लो, अतः अतः ठीक है, प्रारंभिक भाग देखो, प्रारंभिक भाग में लगा समय, लगा समय कैसे निकलेगा? तो सर वो तो सिंपल है, प्रारंभिक दूरी अपन प्रारंभिक चाल, ठीक है। प्रारंभिक दूरी कितना था बोलो सर? सर ये तो 240 निकाल लिए बेटा बताओ, और ये कितना होगा बोलो 60, तो यहां से क्या निकलेगा 4 आवर्स, 4 आवर्स। अतः लिख लो, अतः यहीं से आंसर, तो अतः तो लिख दिया प्रारंभिक भाग लगा समय अतः 4 घंटा। तो इसको उत्तर के तौर पे आप लोग लिख सकते हैं सर 4 आवर्स में वो क्या किया बोलो, 6 घंटे में 4 घंटे कहां लगा था उसको इनिशियल टाइम में। तो यहां पे जाकर के आपको 10 मार्क्स जाकर के ग्रांटेड मिलेगा। समझ में आया क्या? पहले आपको बिल्कुल नहीं मिल सकता क्योंकि स्टेप वाइज आपको फॉलो करनी है। हमने एक भी स्टेप कैलकुलेशन में नहीं मिस्टेक किया, देख लो ना कहीं छोड़ा, कुछ भी नहीं किया। तो आपको ऐसा नहीं कि 10 मार्क्स में तो 1.5 पेज का होना चाहिए, जितने क्वेश्चन में आता है आप कैलकुलेशन में जबरदस्ती कुछ तो ऐड नहीं कर दोगे या जबरदस्ती कोई हटा भी नहीं सकते, नहीं। तो 10 मार्क्स में आपको है ना स्वीट एंड शॉर्ट में आंसर है। आइए हम कुछ बात करते हैं डीआई का। आज आपके लिए मैं एक बेहतरीन डीआई लेकर आया हूं, उम्मीद करते हैं ये डीआई Mains के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं डीआई पे इसलिए इसलिए फोकस कर रहा हूं कि छत्तीसगढ़ के बाकी टीचर्स डीआई पे फोकस बिल्कुल भी नहीं करते हैं। ये आप अगर आप ऑफलाइन कहीं पढ़ रहे होंगे ये बात आप महसूस भी किए होंगे, अगर Mains की क्लास किए होंगे तो। तो डीआई में बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, डीआई सिर्फ प्री में नहीं, आज के टाइम में पीएससी में डीआई एक जान उसका बन गया भाई, क्योंकि जब आप अधिकारी बनोगे, जब से डिजिटल इंडिया आया तब से डीआई का वेटेज बढ़ गया है। तो ऑफिसर बनने के बाद जब ऑफिस को आप ज्वाइन करोगे बेटा, तो आप सबसे ज्यादा आप डीआई का इस्तेमाल कर रहे होंगे अपने ऑफिस के दौरान, ये बात भी आपको समझनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए बात को समझते हैं, आइए चेक करते हैं क्वेश्चन है क्या। सबसे पहले सर ये डीआई को देखकर हमको डर लग रहा है बहुत ज्यादा, मैं कांप रहा हूं सर, मैं थरथरा रहा हूं सर, मैं गिर जाऊंगा, चक्कर आ जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। किसी भी डीआई को बेटा पढ़ने के लिए ना ये डायग्राम को मत देखो आप, आप इसके मेन हेडिंग को पढ़ो। मैं हमेशा बोलता हूँ ये होता है मेन हेडिंग बेटा, ये होता है मेन हेडिंग इसका। अब मेन हेडिंग तो पढ़ो, मेन हेडिंग पढ़ते ये डीआई किसके बारे में है, क्या दिया हुआ है, जानकारी सब कुछ क्लियर हो जाएगी, है ना। देख करके डर के छोड़ना सोल्यूशन नहीं है। तो सबसे पहले सर जब मेन हेडिंग पढ़ ली, बोला सर दी गई जानकारी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ऐसा ठीक है वो दे देंगे। बोला सर नीचे दिया गया पाई चार्ट, हाँ तो सर्कल में है तो पाई चार्ट ही होगा। 2016 में छह अलग अलग गांवों की जनसंख्या प्रतिशत वृद्धि जो है सो 2016 में छह गांवों की कुल जनसंख्या को दर्शा रहा है। बोले ठीक है हो जाएगा। और गांव देखो यहाँ पे एक गांव 2016 में एक गांव का क्या किया बेटा समझो, एक जो है सो 2016 में कितने गांव थे टोटल सर, टोटल छह अलग अलग जो है सो गांव था, उसकी जनसंख्या में जो भी जनसंख्या रहेगा उसको प्रतिशत के तौर पे दिखा दिया है। इस गांव का 10% है, इसका 15%, लेकिन ओवरऑल एक पर एक सौ परसेंट होगा, ध्यान रखना। ओवरऑल कितना होगा 100%, मतलब उस टोटल गांव की जो जनसंख्या है उसको परसेंटेज में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। A B C D E F तक जो है गांव है, ठीक है सर आ जाइए। आगे कुछ दिया काम के बाद, बोला सर जनसंख्या डी गांव की जो है ना, डी गांव की जनसंख्या बेटा कितना इतना है, बोले ठीक है आ जाओ कोई दिक्कत नहीं। 2016 में तो डायग्राम तो क्लियर हो ही गया। सवाल क्या पूछा था वो इंपॉर्टेंट है सर, ये समय में आ गया। आओ यहाँ पे बोला सर हमको रेशियो निकालो, निकालना है। 2016 में गांव ई की पुरुष की जनसंख्या का महिला जनसंख्या से अनुपात इतना है, तो 2016 में गांव ई में पुरुष जनसंख्या कितना होगा। हम बोले घबराने की जरूरत नहीं है, फिलहाल आप ई तक नहीं पहुंचे हैं। अभी जो आपकी फिलहाल जानकारी है गांव डी का जनसंख्या तो सर पता है। हम बोले आ जाओ <clears throat> निकालते पहले, ध्यान सुनना, ये लाइन बहुत काम का है। अगर डी का दिया बेटा तो यहां से एक रेस एक परसेंट का मान निकाल के ई तक पहुंच जाएंगे और ई का जो जनसंख्या आएगा उसी को हम लोग क्या करेंगे, चार अनुपात तीन में डिवाइड कर देंगे, जिससे हमें मेल और है ना फीमेल दोनों का निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसको Mains में क्या करोगे, लिखना पड़ेगा ना, या गांव डी का देखो यहां पे लिखो गांव डी की जनसंख्या, बोलो परसेंटेज के हिसाब से कितना बेटा, बोलो सर गांव डी का जनसंख्या तेरह परसेंट है। बोले ठीक है, तो यहाँ के हिसाब से सर तो ये हमको दिख रहा है कितना, बोलो सर ये तो हमको तेरह परसेंट दिख रहा है बेटा ना, तेरह परसेंट दिख रहा है। और इसी का मान आपको क्वेश्चन बोला नहीं, नहीं सर ये तेरह परसेंट नहीं है, वो कितना बोलो एट वन नाइन जीरो है। तो जल्दी से तेरह से कराओ, एक परसेंट का मान मुझे जल्दी बता देना सारे बच्चे ना, सारे बच्चे बताओ एक परसेंट का मान सर कटा देंगे ना सर, तो कितना हो जाएगा तेरह पचे तिरछा अठहत्तर, तिरछा अठहत्तर सेवेंटी एट, तेरह तिया उनचालीस और ये जीरो, यानी एक परसेंट का मान आ गया बेटा। जैसे ही एक प्रतिशत का मान निकाल लिए तो आप यहाँ पर क्या करोगे बोलो, गांव ई का जनसंख्या निकल जाएगा। देखो ध्यान सारे बच्चे, सारे बच्चे देखिएगा ना, सारे बच्चे, गांव ई की जनसंख्या, जनसंख्या कैसे निकलेगा? अरे सर ये तो बहुत सिंपल है। हम बोले क्या सिंपल है बेटा बताओ। सर ई का तो उन्नीस परसेंट है, एक परसेंट का मान निकाल लिए तो क्या होगा जी सर ये उन्नीस परसेंट है बेटा, घबराना मत है ना, बिल्कुल मत घबराना सर। उन्नीस गुने क्या कर दूंगा सर, एक परसेंट का मान छह सौ तीस है जी, समझिए। तो यहां से क्या करो गुना कर लो, टेबल तो सबको याद होगा जी। हाँ सर उन्नीस का टेबल तो याद है सर, थोड़ा थोड़ा हम भूल रहे हैं सर, कसम से सर बहुत याद किए थे, राइट है ना, ऐसा लग रहा होगा आपको। उन्नीस तिया संतावन का कितना होगा बेटा बोलो, सात होगा, कैरी कितना हो गया पांच, उन्नीस छह एक सौ चौदह और पांच, भूल गए क्या उन्नीस का टेबल, उन्नीस तिया संतावन का सात कैरी पांच और उन्नीस पच्चीस पंचानवे और उन्नीस एक जोड़ देना, नहीं तो समझ में आएगा तो एक सौ चौदह ही आएगा, और एक सौ चौदह प्लस पांच जोड़ेंगे बेटा एक सौ क्या होगा बोलो सीधा सीधा सर ये एक सौ उन्नीस आएगा, ठीक है, ये हो जाएगा आपका जनसंख्या। अब यहाँ पे समझो ध्यान से, अब यहाँ पर बोला नहीं सर गांव ई में ना देखो मेल और फीमेल की जो जनसंख्या का क्या बोलो रेशियो कितना इतना है। अब हम लोग मान लेंगे, अब हम लोग इस रेशियो को मान के दिखाना पड़ेगा, डायरेक्ट नहीं दिखा सकते, Mains है ना बेटा, आ जाओ। तो फिलहाल तो हम लोग निकाल चुके हैं, अब यहाँ पे माने, माना माना गांव ई में पुरुष तथा महिलाओं की जनसंख्या क्रमशः, let the population of village E of male and female are 4s, 4x and 3x respectively। माना गांव में है ना, गांव ई में पुरुष तथा महिलाओं की जनसंख्या मानना पड़ेगा ना, रेशियो को डायरेक्ट आप Mains में नहीं दिखा सकते। जनसंख्या क्रमशः, क्रमशः कितना बेटा बताओ सर, ये है ना कितना बेटा फोर एक्स तथा थ्री एक्स है। अब यहां पे समझो, अब अब बोलो हमारे हिसाब से कुल जनसंख्या कितना होगा जब बताओ सर, फोर एक्स प्लस कितना बेटा बोलो थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा सर, यहाँ पे है ना सर ये वन वन नाइन और सेवन जीरो। तो आप लोग बिल्कुल मत घबराना सर, यहाँ से सेवन एक्स का मान क्या होगा जल्दी बताओ, वन वन नाइन सेवन जीरो, और यहाँ से एक्स का मान हम लोग बिल्कुल निकाल लेंगे। सात से भाग दूं बोलो, सात कम सात कितना बच गया बोलो चार, सती सती उनचास, और यहाँ पे यानी एक्स का मान कितना हो गया बोलो सर, एक्स का मान आ गया कितना सत्रह सौ दस। लेकिन हमको एक्स नहीं चाहिए ना सर, हमको चाहिए मेल की जनसंख्या। तो मेल का जनसंख्या कितना मान है फोर एक्स, तो यहीं लिख दूं अतः, अतः गांव ई में पुरुष की जनसंख्या, गांव ई में, यहां पर थोड़ा जगह मेरे पास कम था, वहां पे आपका स्पेस बहुत रहता, टेंशन मत लो। गांव ई में पुरुष की जनसंख्या, पुरुष की जनसंख्या बराबर आ गया आंसर, और क्या खत्म जी सर क्या होगा, हम बोले फोर एक्स, एक्स का मान बोलोगे जी सर, बोल देंगे ना सर, चार गुने ये सत्रह सौ दस, तो सत्रह चौका अड़सठ सौ चालीस, six eight four zero, this is your exact answer. आ गया क्या जी सर, उत्तर हो गया हमारा सिक्स एट फोर जीरो। तो जितने बच्चे होंगे बेटा इतना करना पड़ेगा आपको, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे डीआई से डरते हैं, मुझे नहीं लगता कि डीआई से आपको डरना भी चाहिए। तो एक क्वेश्चन करने वाला आपको समझ में आ गया सर, ठीक है सर, गांव डी का जनसंख्या दिया था, यानी कि हमारे डेटा के हिसाब से परसेंटेज में दिया था तेरह और डेटा के हिसाब से इतना दिया था, तो यहां से एक परसेंट का मान जब निकाल लेते हैं तो आप छह में से किसी भी गांव का जनसंख्या निकालने में सक्षम है। उम्मीद करते हैं बात क्लियर आओगा, अगर क्लियर आओगा थम्स अप कर देना, आगे बढ़ते हैं हम लोग, है ना। चल एक और डीआई इसी में है, इसी का पार्ट टू है बेटा। एक डीआई से है ना हम दो क्वेश्चन उठाए थे, कहीं आपके एग्जाम में हो सकता पांच उठा ले। अगर एक बार डीआई समझ में आ गया ना तो तुम क्वेश्चन पांच पूछ लो भैया या छह पूछ लो, सबका जवाब ताबड़तोड़ दे ही दोगे आप, ऐसा होता है। तो डीआई को समझना ही इंपॉर्टेंट है, बाकी सॉल्यूशन देना कोई चैलेंजिंग थोड़ा ना sir. Plus what is the average population of village A B N, A B और डी, लेकिन ये कंडीशन का इस्तेमाल अभी भी हम लोग वैसे ही करने वाले हैं, याद रखिएगा, नहीं ये बात आपको समझना पड़ेगा, है ना, ये बात को समझना पड़ेगा। यहां लिख लूं मैं यहीं पे, क्या यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गांव डी, गांव डी की जनसंख्या, अब जगह कम है तो यहाँ पे लिख दे रहा हूं कितना, तेरह परसेंट था जी सर। इसका मान सवाल कितना दिया सर, आप बोलो एट वन नाइन जीरो बेटा, यहाँ से एक परसेंट का मान आप निकाल करके दे देना छह सौ तीस। ये बहुत काम आने वाला आगे। ये एक परसेंट का मान जब रहेगा ना, सुन लीजिए ध्यान से, ये एक परसेंट का मान जब आपके पास रहेगा तो फायदा क्या होगा, आप हर किसी के गांव का जनसंख्या को निकाल सकते हैं, क्योंकि एवरेज का मतलब क्या होगा, तीनों गांव की जनसंख्या को टोटल निकालोगे, तीनों को जोड़ोगे बेटा, तीन से भाग दोगे, ठीक है। तो एक परसेंट आपकी बहुत मदद करने वाला। तो यहीं से मैं पहले तीनों का निकाल लेता हूं, पहले गांव ए का निकाल लूं। देखिए ध्यान से, population of village A equal to, अब ए का यहाँ पे परसेंटेज मान कितना है सर, बाईस परसेंट। तो बाईस गुने क्या करोगे आप बोलो सर, बाईस गुने हम क्या करेंगे, छह सौ तीस करने वाले हैं, डोंट वरी। तो यहाँ पे लिखिएगा गांव ए की जनसंख्या, गांव ए की, गांव ए की जनसंख्या क्या होगा बेटा बोलो, बाईस परसेंट। तो अभी आप तुरंत बोल दोगे सर आपने अभी तो कहा था सर एक परसेंट का मान एक सौ छह सौ तीस है, तो जब यहाँ से बाईस गुने छह सौ तीस करोगे तो आपका यहाँ पे मान आ जाएगा। तो कुछ मत करो, पेन चलाने की जरूरत नहीं है सर, ये तो जीरो रहेगा, जीरो बिल्कुल। बाईस तिया छियासठ का छह, कैरी कितना हो गया बेटा छह, बाईस छक्का कितना मतलब एक सौ बत्तीस और एक सौ बत्तीस और पहले भी कैरी हमारा छह यानी एक सौ अड़तीस। बात समझ में आया क्या? ये पॉपुलेशन आपको यहीं से निकालना। बाईस का टेबल हम पढ़ रहे हैं और आप नहीं समझ में आएगा तो रफ में जाके निकाल लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। सर आप बोलो सर गांव बी का निकालो ना, बोले इसी तरीके से निकाल लेंगे, डोंट वरी। सर गांव बी की जनसंख्या, गांव बी की जनसंख्या कितना है बेटा सर, बी का जनसंख्या बोले तो सात परसेंट है, बहुत शानदार। कितना बोलो, सेवन परसेंट है, राइट। तो सर क्या करोगे, हम बोले कुछ नहीं करेंगे, सात गुने छह सौ तीस कर लो ना यार। सर सतछक बयालीस और चार कितना, देखो यहाँ पे ना सीधा सीधा सतछक बयालीस यानी कि बयालीस सौ और सात या इक्कीस दो सौ दस, तो यहाँ पे चौवालीस सौ दस होगा, ठीक है। चौवालीस सौ कितना होगा बेटा दस, नहीं समय सात से गुना कर लो, सत्या इक्कीस का एक कैरी दो, सतछक बयालीस और दो चौवालीस। अब एक बस आखिरी एक और निकालना सर एफ का, नहीं तो चलो गांव एफ की जनसंख्या। आप लोग क्या करते हैं डायरेक्ट लिख देते हैं बेटा, डायरेक्ट Mains में नहीं लिखना है ना, जो जो वो बोला उसको पहले निकाल कर दिखाना पड़ेगा, डायरेक्ट नंबर नहीं देता वो। जी सर अब जनसंख्या जो हो गया तो कैसे निकालोगे सर, जनसंख्या है कितना बोलो सर, एफ की जनसंख्या कितना दिया ग्यारह परसेंट, हम बोले कोई दिक्कत नहीं है इलेवन परसेंट, एक परसेंट का मान आप पहले से निकाल चुके थे तो आपको दिक्कत नहीं है सर। इलेवन इंटू क्या करोगे छह सौ तीस, तो सर निकाल लेंगे हम बोले हाँ देखो यहाँ पे ये जीरो रहने देना, ठीक है ठीक है, ये हो जाएगा थ्री, बहुत शानदार सर। देखो यहाँ पे थ्री, थ्री प्लस सिक्स कितना हो जाएगा नाइन, और ये हो जाएगा हमारा सिक्स, ग्यारह से गुना भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाला बात नहीं था, ये अभी हो जाएगा। अब यहाँ पे लिखो सर औसत है ना, गांव ए बी तथा क्या एफ की औसत जनसंख्या, देखो यहाँ पे ये पे लिख दूं, गांव ए कोमा बी तथा एफ की औसत जनसंख्या, औसत जनसंख्या बताओ सर। औसत जनसंख्या तो बहुत सिंपल है, हम बोले क्या होगा बताओ सर, कुल जनसंख्या, राइट। तो कुल जनसंख्या कितना हो जाएगा बताओ सर, तेरह सौ सॉरी तेरह हजार आठ सौ साठ plus four four one zero plus का सिक्स नाइन थ्री जीरो। और अब इसको आप डिवाइड करने वालों किससे बेटा बताओ सर, वही है तीन से है तो तीन से डिवाइड कर देंगे। तो सबसे पहले इनको जोड़ लूं क्या एक बार बराबर से इसको जोड़ लूं कहीं क्या, जोड़ लेता जाओ इसको एक बार हम जोड़ लेते हैं यहीं पर सर, ये जीरो आ जाएगा, राइट, जीरो आ गया, छह और एक सात देखो जाते हैं ना, छह और तीन नौ और एक दस का जीरो, क्या किया समझो ध्यान से, हम जोड़ ले रहे हैं यहीं पे, आपको टेंशन मत लेना है ना। छह तीन नौ और एक दस का जीरो, कैरी कितना हो गया बेटा, वन हो गया, यहाँ पे जोड़ लो सर, ये चार दे दो, हाँ तीन और चार, चार चार आठ, आठ सोलह का कितना हो गया छह, कैरी कितना हो गया एक हो गया, बहुत बढ़िया सर। यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक इसको दे दो, हम बोले दे दो सर फटाफट से, कितना हो जाएगा, एक इसको दे देंगे सर तो सीधा सीधा हो जाएगा चार चार आठ, आठ सोलह एक सत्रह, सत्रह का कितना हो जाएगा सात, कैरी कितना हो गया एक, एक और एक कितना हो गया दो, ठीक है। हम्म और कुछ छूटा है क्या, हम्म कुछ और छूट गया है, होल्ड करना तो यहाँ तक सही था, यहाँ तक बिल्कुल सही है। छः चार दस का zero, carry one, carry one के बाद, क्योंकि इसको हम इधर लिख दिया हूँ ना, कैरी वन यहाँ पे देख लो, इसको यानी ये लेना है बेटा, यहाँ पे गलत कर दिया हम लोग जोड़ने में ना। अब कैरी वन इसको दे दो ना, इसको क्यों दो, इसको जोड़ लिया है तो कैरी एक था, नौ और एक दस, दस और यहाँ पे कितना बारह, दस और बारह बाईस का दो, कैरी कितना हो गया बेटा दो। अब यहाँ पे दे दो छह चार दस, दस और तीन तेरह, तेरह और दो पंद्रह का पांच, कैरी एक, एक और एक कितना हो गया दो हो गया। और इसको किससे भाग देना आपको, तीन से भाग, जल्दी से देना, कितना होगा, कट रहा है क्या जी सर, कट तो लग रहा है, बोले देख लो तीन अट्ठी चौबीस और तीन चौका बारह है ना सीधा, और ये क्या होएगा सर चार सौ। अतः लिख लो, अतः, अतः आंसर आ गया, अतः गांव ए बी तथा एफ की औसत जनसंख्या, औसत जनसंख्या जो होगा कितना होगा बताओ, क्या होगा सर, ये होगा चौरासी सौ। This is your exact right answer. तो मैं उम्मीद करूंगा कि ये बात आपको बहुत अच्छा लगेगा कि सर डीआई को हम लोग कैसे डील करते हैं, ये बात आप सभी को समझ में आ गया होगा, राइट। तो आपको डीआई में डायरेक्ट हवा में बातें नहीं करना, प्री में आते तो हम कई बार ये सब कैलकुलेशन कुछ करते भी नहीं या कई रफ वगैरह कर लेते हैं, ये सटीक तरीका है। एग्जामिनर अगर आपको देखेगा तो लगेगा हाँ सर आपने कुछ सच में अच्छा काम किया है, है ना, तो आपका नंबर वो काट नहीं सकता है। तो बेटर है कि नंबर करवाना अच्छा है कि आप क्या करो, प्रैक्टिस कर लो। अगर वैसे बच्चे जो डीआई कभी सुना ही नहीं है तो आप यूट्यूब पर जाना, सर्च करना डीआई बाई, है ना, डीआई बाई मिथुन सर, तो आपको बहुत मेरी वीडियोज मिल जाएंगे डीआई पर। खास करके पीएससी के लिए स्पेशल हम डीआई को पढ़ा चुके हैं। तो मैं चाहूंगा कि एक बार क्या करिएगा आप लोग देखिएगा, कम से कम आपके माइंड डेवलप हो जाएगा। और जब माइंड डेवलप होगा तो लैंग्वेज तो खुद ही बना लेंगे दोस्त, बस माइंड में उसकी प्रोसेस चले तो लैंग्वेज तो हम लोग बनाने में एक्सपर्ट हैं। और आप पीएससी के एस्पायरेंट हैं तो आपकी लैंग्वेज का लेवल हम लोग से कहीं ऊपर रहता है ना। आ जाओ, चलिए आगे बात करते हैं।
तो गाइस ये ओवरऑल आपके एक सेशन था, उम्मीद करते हैं सेशन अच्छा लगा होगा, बहुत लंबा नहीं खींचे। कल हमारा एक आखिरी सेशन होगा जिसमें हम जिन जिन टॉपिक को यहाँ पे छोड़े हैं उन उन टॉपिक्स के ऊपर हम एक स्लाइड वहां पे कल तैयार करके लाएंगे, है ना, आप सभी के लिए। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।